दोस्तों, क्या आप अपनी Windows मशीन के अंदर कोई भी एंड्रॉयड एप्लीकेशन को या फिर Games को रन करना चाहते हैं, वो भी आपके पास जो हार्डवेयर है उसकी फुल कैपेसिटी को यूज करते हुए। अब आपके पास चाहे फिर वो इस तरह का हाई एंड पीसी हो या फिर स्टार्टिंग रेंज वाला, आप अपने हार्डवेयर की फुल कैपेसिटी के साथ एंड्रॉयड एप्लीकेशन और Games को रन कर सकते हैं। ऐसा करना बिल्कुल पॉसिबल है WSA टूल की मदद से। Windows Subsystem for Android, इसको आप Windows 10 और Windows 11 दोनों में यूज कर सकते हैं और इसे कैसे यूज करना है वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। अब देखिए, जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ऑफिशियल नहीं है, ठीक है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का जो ऑफिशियल वे है उसके अंदर आपको अमेजोन ऐप स्टोर जो है वहां से आपको यूज करना पड़ता है, लेकिन मैं जो आपको तरीका बताने वाला हूं उससे आप Google Play स्टोर की सभी ऐप और Games को यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है वैसे तो ये तरीका, लेकिन बस आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना होगा। दोस्तों, एक मेरे मन की बात है, मैं आप लोगों से जरूर शेयर करना चाहता हूं आज। अब देखिए, मैं जो वीडियोस बनाता हूं वो दोस्तों मोस्टली प्रैक्टिकल वीडियोस होती है और इस तरह की प्रैक्टिकल और नॉलेजेबल वीडियोस को बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत की जरूरत पड़ती है, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की जरूरत पड़ती है, काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है। तब जाकर के कहीं मैं आप लोगों के लिए हफ्ते में एक बार इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस लेकर आ पाता हूं। और इसके बदले में मैं आपसे सिर्फ चाहता क्या हूं यार, एक लाइक या फिर चैनल पर सब्सक्राइब, इतना तो कर ही सकते हो। अब बात करते हैं इसकी रिक्वायरमेंट की। अब रिक्वायरमेंट में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, जरूरी नहीं है कि आपके पास ऐसा तगड़ा एक पीसी हो, आपके पास मिनिमम इंटेल का एट्थ जनरेशन का प्रोसेसर होना चाहिए। अब चाहे फिर वो आई थ्री हो, आई फाइव हो, आई सेवन हो या आई नाइन हो, एट्थ जनरेशन मिनिमम होना चाहिए। और अगर आप AMD यूज करते हैं तो राइजन की जो 3000 सीरीज है मिनिमम वो सीरीज का आपके पास राइजन प्रोसेसर होना चाहिए, ज़्यादा होगा तो बेहतर रहेगा। अब इसके अंदर रैम की जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो है चार जी बी, आठ जी बी अगर है तो बेहतर रहेगा क्योंकि रिकमेंडेड है जो आठ जी बी है, सोलह जी बी है तो बेस्ट रहेगा। हाँ, एक ही कंपलसरी चीज़ है वो है S S D. S S D का यूज़ आपको ज़रूर करना है और एस एस डी भी अगर एन वी एम ई वाली होगी ना तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उसी के अंदर आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और जिस Windows में आप इसे रन करना चाहते हैं वो Windows 10 या फिर Windows 11 होनी चाहिए और मिनिमम 21H1 होनी चाहिए। तो ये आपको system की प्रॉपर्टीज में जाकर के चेक कर लेना होगा। दोस्तों, ये तो हो गई कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट। अब आते हैं वर्चुअलाइजेशन के ऊपर। अब वर्चुअलाइजेशन आपके system के अंदर अनेबल होना चाहिए। अब वर्चुअलाइजेशन भी दो टाइप का होता है, एक हार्डवेयर लेवल पर होता है, एक सॉफ्टवेयर लेवल पर होता है। तो सबसे पहले आपको system के अंदर बायोस में एंटर करना है और यहां पर आपको वर्चुअलाइजेशन को अनेबल कर लेना होगा। ये तो हो गया हार्डवेयर लेवल के ऊपर। और इसके बाद system को ऑन करना है और ऑन करने के बाद आपको ओपन करना होगा कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल के बाद आपको जाना है प्रोग्राम एंड फीचर्स के अंदर और यहां पर आपको लेफ्ट हैंड साइड पे टॉप की तरफ आपको मिलेगा turn Windows feature on and off, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको तीन अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं। वर्चुअल मशीन प्लेटफॉर्म, इस पर आपको चेक कर देना होगा। सेकंड ऑप्शन है Windows हाइपरविजन प्लेटफॉर्म, इस पर भी आपको चेक कर देना होगा। और थर्ड ऑप्शन होता है Windows Subsystem for Linux, इस पर भी आपको चेक कर देना होगा। और इसके बाद सिंपल ओके पे क्लिक कर दीजिए। अब ये फीचर्स आपकी Windows के अंदर इंस्टॉल हो जाएंगे और इसके बाद आपको अपने system को रीस्टार्ट कर देना है। इतनी प्रिपरेशन हो गई है। अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर जाना है, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा सिंपल उस लिंक को करना है आपको कॉपी, और कॉपी करने के बाद जिस भी ब्राउज़र का आप इस्तेमाल करते हैं ब्राउज़र को ओपन कीजिए, एड्रेस बार में लिंक को कर दीजिए पेस्ट। इसके बाद आपके सामने गिटहब की एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे इसके अंदर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, और Windows 10 अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर Windows 10 के लिए भी आपको मिल जाता है डाउनलोड करने के लिए, और Windows 11 आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप कर सकते हैं, और अगर आपको ए आर एम डिवाइसेस का भी यूज़ करते हैं तो उसके अंदर भी आप इसको ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसकी पूरी गाइड दी गई है वैसे तो कि किस तरह से आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं, किस तरह से इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, क्या क्या इसकी हार्डवेयर रिक्वायरमेंट है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है, इसका जो भी लेटेस्ट रिलीज है वो आपको इसके राइट हैंड साइड के ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, और क्लिक करने के साथ यहाँ पर इसके अलग-अलग बिल्ड दिए गए हैं, ठीक है। तो मैं आपको पहले बता देता हूँ स्क्रॉल डाउन करके, ये देखिए इसके यहाँ पर इतने सारे अलग-अलग रिलीज हैं। अब आपके लिए कौन सा रिलीज आपको डाउनलोड करना है उसको आपको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर इसके रिलीज दिए गए हैं और यहाँ पर आप इसके डिफरेंस देख सकते हैं कि कौन से रिलीज के अंदर क्या-क्या डिफरेंस है। तो जो भी आपका सूटेबल हो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मेरे लिए जो सूटेबल है वो है इसका जो पहला ही ऑप्शन है ये वाला, इसको डाउनलोड करना है। वैसे मोस्टली यूजर्स के लिए सिर्फ यही एक ऑप्शन है जो कि सूटेबल होगा, तो ये आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कंप्लीट हो जाने के बाद इसकी जिप फाइल आपके सामने आ जाएगी, तो इसको हमको एक्सट्रैक्ट करना है। तो राइट क्लिक करके हम यहाँ पर इसे एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। इसके बाद जो फोल्डर ओपन हुआ है डबल क्लिक करके हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको एक फाइल मिलेगी इंस्टॉल डॉट पी एस वन। ये एक तरीके की, अ, पावर शेल की स्क्रिप्ट फाइल है। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और रन विद पावर शेल पे क्लिक करना है। इसके बाद ये जो पावर शेल की स्क्रिप्ट है ये रन हो जाती है। यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दो बार ये कंटिन्यू पूछेगा आपसे, तो यहाँ पर दो बार आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा और इसके बाद इसका जो कॉन्फ़िगरेशन का प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा और कंप्लीट होने के बाद आपके सामने Google Play स्टोर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको दो तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है। पहली बात तो ये कि जो कमांड स्क्रिप्ट रन हो रही थी पावर शेल वाली वो रन ही ना हो, सिर्फ एक बार आपका पावर शेल का Windows ओपन हो और उसके बाद ऑटोमेटिक क्लोज हो जाए, स्क्रिप्ट पूरी रन ही ना हो। तो ऐसी कंडीशन के अंदर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको सर्च करना होगा रन, और रन कमांड के अंदर आपको आना होगा और यहाँ पर आपको कमांड टाइप करनी होगी G P edit dot M S C. Command एक बार फिर से सुन लीजिए, G P edit dot M S C. Okay पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद ग्रुप पॉलिसी एडिटर हमारा ओपन हो जाता है, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको एक्सपेंड कर देता हूँ। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स के अंदर, इसके बाद Windows कंपोनेंट्स और स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है Windows पावर शेल।
ठीक है। और इसके राइट हैंड साइड पर आपको मिलेगा टर्न ऑन स्क्रिप्ट एग्जीक्यूशन, इस पर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर अनेबल इसे कर देना होगा। और नीचे जो एग्जीक्यूशन पॉलिसी दे रखी है दोस्तों, यहाँ पर आपको करना है अलाउ ऑल स्क्रिप्ट्स। ओके पे क्लिक कर दीजिए, अप्लाई और ओके कर दीजिए। और इसके बाद अब आप कमांड रन करेंगे तो आपकी स्क्रिप्ट रन हो जाएगी। और दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि ये जो गोला घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है और इसके बाद कोई आगे प्रोसेसिंग नहीं हो रही है, तो इसको ट्रबल शूट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सर्च के अंदर जाना होगा और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Windows subsystem for Android. Okay, इस पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद आपको जाना है यहाँ पर एडवांस सेटिंग के अंदर और यहाँ पर आपको डेवलपर मोड का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इसे अनेबल कर देना होगा, ठीक है। और इसके बाद जब भी आप अपना Google Play स्टोर पे कोई भी ऐप या Games रन करना चाहते हैं तो सिंपल है, ऑल प्रोग्राम्स के अंदर आपको मिल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए और यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर ये। और एक बार Google Play आपके सामने आ जाता है, इसके बाद आपको अपने जीमेल अकाउंट से गूगल को लॉगिन कर लेना होगा। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम देना है, पासवर्ड देना है और इसके बाद साइन इन कर लेना होगा। अब यहाँ पर आपको गूगल के जितने भी एप्लीकेशंस हैं, Games हैं, सब आपके सामने हाजिर हो जाएगी। अब आप चाहें तो कोई भी अपनी फेवरेट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लाइक जियो सिनेमा या फिर अदर एप्लीकेशंस, और आप चाहें तो अपना कोई भी फेवरेट एंड्रॉइड गेम यहाँ पर खेल सकते हैं एब्सोल्युटली फ्री। तो दोस्तों देर किस बात की, आज ही अपने system के अंदर WSA टूल को install कीजिए और Android Apps और Games का लुत्फ उठाइए। मैंने इस वीडियो में जितना इजी हो सके उतना इजी मेथड बताने की कोशिश की है। आई होप आपने एंजॉय किया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।